हेलो औरिबडी सबसे पहले तो मैं आपसे माफिच आता हूं मैंने अभी 10-15 मिट पाल एक वीडियो डाली थी एच्टेट के सलेबस के बारे में वो इन्फोर्मेशन गलत थी और मेरा भी विल्कुल माइंड गुम गया था कि मैंने वो गलत वीडियो डाल दिया तो सलेबस नया आया है जो लेवल 2 है उसका सलेबस जो पुराणा 2006 में आता था वही सलेबस रहने वाड़ा है ठीक है तो सबसे पहले PRT लेवल 1 का है बाल विकास एंपर सिक्षन से वेलेटेड तीस परसन आएंगे इंदी और इंगलिस के हिंदी के 15 और इंगलिस के 15 कुश्च 10 नमबर के reasoning ability 10 नमबर की और अर्याना जिक के और awareness ये आएंगी 10 नमबर की ठीक है तीस नमबर अब journal study के डल गए है पहले ये जो नहीं आती थी इसमें एस्टेट के एक्जाम में ये नहीं आते थे किसी में में लेकिन इस बार ये डाल दिये गए है ठीक है उसके बाद mathematics mathematics के गए 30 परशन आएंगे पहले भी 30 आते थे अब भी 30 आने वाड़े हैं इसके बाद environment study इसके भी 30 परशन आएंगे पहले भी 30 आते थे अब भी 30 आने वाड़े हैं ठीक है यानि कि डेट सू नमबर का total paper आता है stat का चाहिए वो level 1 हो चाहिए 2 हो चाहिए 3 हो ठीक है उसके टेस्ट और रिजिनिंग अबिलिटी अरियान जिक्की यह नहीं आएगी जो इंदी और इंग्लिस है वो 30-30 नंबर की हो जाएगी टीजिटी में ठीक है पहले वाड़े इसके बाद लेवल थरी है बाल विकास अंपर सेक्षन थीस नंबर का इंदी और इंग्लिस थीस नंबर की 15-15 नंबर की दो नहीं इसमें उसके बाद जिक्की आएगी अरियाना जिक्के और awareness, reasoning ability और quantitative up to test इसमें level 3 में आएंगे 30 नमबर के टोटल उसके बाद जिसमें आपका special action जो आप जैसे इंदी में बढ़ना चाहते हो टीचर तो इंदी आएगी 60 नमबर की ठीक है यानि कि special subject इसमें 60 नमबर का रहेगा तो दोस्तों मैंने पहले वेडियो जाली उसके लिए मैं आपसे माफिच आता हूँ वो गलती से मैंने आपको wrong information दे दी तो मैंने वो वीडियो डिलेट कर दी है तो एक तरिक से एजटाट के application स्टार्ट हो जाएंगे आप apply कर सकते हैं 23 दिसमबर और 24 दिसमबर को exam है तो बस ये चोटी से information आपके साथ share करने थी वीडियो को like जरूर किये और दोस्तों के साथ share जरूर किये यदि वीडियो में information सही है तो और comment करके जरूर बता है कि वीडियो की जानकारी सही है या नही है धन्यवाद दोस्तों